Hi everyone, this is Pawan Sharma. कभी आपने सोचा है कि जब भी आप पैसा कमाते हैं या लूज़ करते हैं तो किसी न किसी का फ़ायदा, किसी न किसी का नुकसान ज़रूर होता है। अगर आप पैसा कमाते हैं तो किसी ने तो लूज़ किया होगा, वही पैसा आपके पॉकेट में आया है। और अगर आप पैसा गंवाते हैं तो किसी न किसी का ज़रूर फ़ायदा रहा होगा, तभी उसको profit हुआ और आपको loss हुआ है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि इस मार्केट में दो ट्रेडर हमेशा एक दूसरे के आमने सामने खड़े रहते हैं और वो भी hundred percent opposite to each other. आप जितना भी पैसा गंवाएंगे कोई न कोई उतना पैसा कमाएगा। यहाँ पर ब्रोकर सिर्फ मीडिएटर होते हैं, एनएसई बीएसई सिर्फ कंट्रोलर बोर्डिंग होती है। यहाँ पर इन लोगों को पैसा नहीं बनता, इनको तो अपनी फीस चाहिए होता है एंड that's it. Otherwise जो मेजर लॉसेज होते हैं वो सिर्फ ट्रेडर या इन्वेस्टर्स के बीच में ही होते हैं। आपने बाय किया है तो किसी ने तो सेल किया होगा, अगर आपने सेल किया है तो किसी ने तो बाय किया होगा ना। इसका मतलब सीधा है कि यहाँ पर जब भी आप कोई ट्रेड लेते हैं तो आपका जो Profit Loss है वो ये डिसाइड करता है कि आप किस सेगमेंट में आते हैं। अब मैं अगर आपसे सवाल पूछूं कि आप कहाँ आना चाहते हैं तो बिना हेजिटेशन के, बिना पलक झपकाए आपका एक ही जवाब होगा, प्रॉफिटेबल साइड में। लेकिन प्रॉफिटेबल साइड में आने के लिए सिर्फ कहना ही जो आसान नहीं होता ना, सिर्फ कहा और काम हो गया, नहीं।
सही बात है।
आपको अगर प्रॉफिटेबल साइड में आना है तो प्रॉफिटेबल साइड के लिए आपको बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है। देखिए, याद रखिएगा, एक छोटी सी जो अगर मैं आपसे बात कहूँ, यहाँ पर एक माइंडसेट होता है जिसको हम साइकोलॉजी वर्ड भी कहते हैं और इसके ऊपर हम बहुत बार बात कर चुके हैं। मैंने ऑलमोस्ट हर वीडियो में हम डिस्कस करते हैं। हो सकता है आपको कुछ हमारे बातें रिपीटेशन लगें, लेकिन याद रखिएगा रिपीटेशन का मतलब भी ये होता है। आपको जो टीवी में ऐड देखे हैं, टीवी में ऐड लगातार जो जैसे आप मैच देखते हैं तो कितनी बार एक ऐड आता है, एक को कोक का या किसी फ़ोन का या किसी गाड़ी का लगातार ऐड आता है। आप उसको क्या होता है, उसको कहते हैं recall, brand recalling. Brand recalling का मतलब होता है कि उसको इतनी बार आपको दिखा दिया जाता है कि कल अगर आपको कोई प्रोडक्ट परचेज करना है और आपको कोई प्रोडक्ट परचेज करने के लिए ब्रांड्स रिकॉल करने पड़े तो वो सबसे पहले आपके माइंड पे रहेगा। आप एटलीस्ट उससे पहले आपके माइंड में नहीं था, लेकिन उसके बाद में वो डेफिनेटली आपके माइंड में रहेगा और आपकी चॉइस लिस्ट में से एक पार्ट वो बन जाएगा। आप सिंपल यही बात करें अगर हम स्टॉक मार्केट के बारे में भी, तो याद रखिएगा यहाँ भी सिचुएशन सेम है। तो हम जो साइकोलॉजी के बारे में बात करते हैं, आपको बार-बार बहुत सारी चीज़ें बताते हैं, उन चीज़ों में ये जो अभी ये बताने जा रहा हूँ ये ऑलमोस्ट हम हर हफ्ते, हर पंद्रह दिन में, हर महीने में एक बार आपको रिकॉल कराते हैं ताकि आपको हमेशा याद रहे। आप कुछ एक्सपीरियंस ट्रेडर हो चुके हैं तो शायद आपको इस बात से नहीं पता चले, लेकिन या हर रोज़ नए ट्रेडर आते हैं, नए इन्वेस्टर्स आते हैं, तो उनके लिए भी इतनी ही ज़रूरी जितना एक पुराने ट्रेडर के लिए है। और वो है डरना बंद करो। देखो भाई, ऐसा है, जब तक आप मार्केट में डरोगे, लूज़ करने से डरोगे, तो आपका loss होता रहेगा। समझ रहे हैं? तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे पॉइंट के बारे में जहां पर आप एक अच्छे ट्रेडर की तरफ, जैसे मैंने कहा ना, मैं सवाल पूछूंगा तो कहां जाना है आपको, आप कहेंगे I want to be a profitable trader. तो उसके लिए कुछ पॉइंट्स आपको हमेशा अपने जो आ, कहते हैं ना कि best traits of a profitable trader, उनमें से ये है, वो ये है कि डरना बंद करो। और अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाइएगा सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन पे जो है क्लिक कीजिएगा और फिर वीडियो में आगे बढ़िएगा। आप हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं हमारे Telegram Channel पे, उसका अगर आप सर्च करते हैं टेलीग्राम डाउनलोड कर दें voodooTradings, तो उसका लिंक आपको वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल रहा हूँ, प्लस वहाँ पर आपको पेड ग्रुप का भी हमारा जो टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं। देखिए, मैं आपसे कहता हूँ कि जैसे आप बाइक चलाते हैं, बाइक चलाते हैं या फिर आप गाड़ी चलाते हैं। अगर गाड़ी चलाते हैं और जैसे आपने नई गाड़ी ली है, तो नई गाड़ी आज आपने शोरूम से फ्रेश गाड़ी लेकर बाहर निकले हैं, तो जो गाड़ी लेके चलते हैं, जिन्होंने बाइक लिया है, अब आप समझ गए होंगे वो fear कैसा होता है, राइट। वो fear जो होता है कैसा होता है, धीरे धीरे वो fear बढ़ता जाता है। मतलब आपके दो फुट से भी कोई पास से निकल जाए तो आपका हार्ट बीट बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि अभी वो आपका नया गाड़ी है। और मैं ये नहीं कह रहा आप नए ड्राइवर है, नए ड्राइवर की अलग बात है। आपने एक प्रोडक्ट लिया है जिससे आप डर रहे हैं। आपको पता है जब आपका डर होता है तो वो आपसे ज़्यादा गलतियां कराता है। आप साइकिल चलाते हैं, आप बाइक चलाते हैं, गाड़ी, कोई भी ऐसा कोई भी चीज़ हुआ, आप गेम खेलते हैं, गेम में अगर आप डरते हैं आउट होने से, क्रिकेट खेलते हैं, तो जब तक आप डरेंगे, चाहे वो कोई भी लाइफ का फॉर्म हुआ, कोई भी लाइफ का फेज़ हुआ, आप उससे loss लेंगे ही लेंगे, उसमें आपको नुकसान होगा ही होगा। वहाँ पर गेम में आप आउट होंगे, गेम से आप हार सकते हैं, क्योंकि वो डर में आपके बहुत सारे जो एक कॉन्शियस माइंड होता है, एक एक्टिव माइंड होता है, वो दब जाता है और उसके ऊपर fear ओवरटेक कर लेता है। स्टॉक मार्केट भी अलग नहीं है, स्टॉक मार्केट भी एब्सोल्युटली सेम है। यहाँ पर जब तक आप डरेंगे, जब तक आपको लगेगा कि यार ये मेरा ये वाला पॉइंट है ना, यहाँ पर मुझे loss हो सकता है, फिर आप पता क्या करेंगे, आप जैसे ही अभी जैसे मैं मार्केट में इस टाइम लाइव मार्केट चल रही है, तो मैं लाइव मार्केट में अगर ट्रेड देख रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ लाइव मार्केट का ट्रेड अभी।
सेवनटीन सेवन थर्टी सेवन का अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है निफ्टी का, और ठीक है चल रही है market, I am not worried about that. Reason being मैंने अपनी पोजीशंस को सिक्योर किया हुआ है। मैं कभी भी स्टैंड अलोन कॉल या पुट बाय नहीं करता या बैंक निफ्टी या कोई भी स्टॉक बाय नहीं करता। मैं उसको एक प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ, प्रॉपर हेजिंग के साथ में ट्रेड करता हूँ। तो इस टाइम लाइव मार्केट में होने के बावजूद भी I am not afraid of that. मुझे पता है कि मेरा मैक्सिमम loss कितना रहेगा और ट्रेड लेते वक्त ये बात मैंने एक्सेप्ट कर लिया है कि ये मेरा मैक्सिमम loss रहेगा और मैं इसके लिए एग्री हूँ। तो जब मुझे पता चल गया कि मेरा मैक्सिमम loss रहेगा और इसके लिए एग्री हूँ, तो डरने का काम ही खत्म हो गया। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है, देखिए सेटअप के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं कोई भी ऐसी चीज़ के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, आप ये कर लीजिए वो कर लीजिए, आपको ऐसा सेटअप बनाना चाहिए, आपका रिस्क रिवॉर्ड कैसा होना चाहिए, ये सब चीज़ें सेकेंडरी हैं। ये सब चीज़ें आपको तब फ़ायदा करती हैं जब आपका ये पहले वाला पॉइंट ख़त्म हो जाएगा। तो जब तक आप डरते रहेंगे, जब तक आप इस पॉइंट से घबराते रहेंगे, आपको लगेगा अरे ये प्रॉब्लम क्या हो गया मेरे साथ में, ये क्या हो रहा है, अब अचानक मूवमेंट होगी तो मैं नुकसान में आ जाऊंगा। आप कितने भी अच्छे सेटअप को डिज़ाइन कर लीजिए, मैं कहता हूँ आपने जो करना है वो आप बेस्ट सेटअप परचेज कर लीजिए, बेस्ट सेटअप खुद भी डिज़ाइन कर लीजिए, लेकिन अगर आपके मन के अंदर डर है लूज़ करने का तो आप लूज़ करते रहेंगे, आपको कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि वो डर आपसे गलतियां करवाएगा, वो डर आपसे अर्ली एग्जिट करवाएगा, वो डर आपसे लूजिंग साइड में ज़बरदस्ती होल्ड करवाएगा। मतलब आप जो सोच सकते हैं ना, वो सारे के सारे काम आप करेंगे, और आप करेंगे नहीं, आपसे करवाया जाएगा। कौन करवाएगा? आपका माइंड करवाएगा, आपका जो हार्ट करवाएगा, कोई आपको आके नहीं बोलेगा। तो इसीलिए if you want to be a profitable trader, देखिए आगे का माइंडसेट, आगे की टेक्निकल एनालिसिस बहुत आसान हो जाती है, लेकिन एटलीस्ट आप अपने आप को पहले प्रिपेयर करें। तो हमेशा याद रखिएगा, अगर आप लूज़ करते हैं तो कोई गेन करेगा। तो आप लूज़ करने से डरना बंद करें, और जब आप डरना बंद करेंगे तो आप माइंड ओपन करके चलते हैं। जो हमारे स्पोर्ट्स बाइक चलाते हैं, जो हमारे फार्मूला वन कार के ड्राइवर्स होते हैं, और जो हमारे ये जो है मोटो जीपी के जो ड्राइवर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, मतलब 320 की स्पीड पे अगर बाइक ड्राइव हो रही है, फार्मूला वन की स्पीड आप भी जानते हैं क्या होता है, तो अगर वो डरेंगे तो क्या वो, वो काम कर सकते हैं? नहीं। तो आपको उस डर को हटाना है। सबसे पहले stop worrying about your losses. आपने लॉसेस उसको कैसे कम करेंगे वो मैं आप डिस्कस करूंगा, लेकिन but as of now stop worrying about it. तो मेरी आज से पहली एडवाइस ये है, अभी से Guys, do not afraid of losing to the market. Losing back की छोड़ दीजिएगा, मैं लूजिंग वाली बात कर रहा हूँ। Do not afraid that you will lose. और जैसे ही आप ये बंद कर देंगे आपका प्रॉफिटेबल जर्नी शुरू हो जाएगी। अभी अगर आप नए हैं तो पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये से आप अपनी trading जर्नी शुरू करें। बड़ा कैपिटल लेकर आए, छोटे कैपिटल से हमें नुकसान नहीं होता। हम फ्रेंड के साथ बैठ के तीन चार सौ का, पाँच सौ रुपये का खाना खा लेते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो आपके लिए बहुत छोटा अमाउंट रहेगा अगर छोटा मोटा लूज़ भी हुआ, लेकिन उस अमाउंट को आप अपने लिए यूज़ करें, अपनी डेवलपमेंट के लिए यूज़ करें, ना कि कमाने के लिए। और भी हैं, जैसे अगला स्टेप क्या होगा, क्या करना चाहिए एज अ प्रॉफिटेबल ट्रेडर, वो भी हम बात करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही काफ़ी है। और जाने से पहले मैं लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। Until then take care, have a nice day, bye bye.